हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मेघा और आप सभी का स्वागत है twinsbabymamma.com channel पर। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि 30 अप्रैल को साल 2022 का जो पहला सूर्य ग्रहण था वो लग चुका है। अब जो लगने वाला है वो 2022 का पहला चंद्र ग्रहण है जो कि 16 मई को लगने वाला है। तो हम जानेंगे कि ये भारत में दिखेगा या नहीं दिखेगा, इसका सही समय क्या रहेगा और सूतक काल आखिर होता क्या है। और हम ये भी जानेंगे कि इस दौरान गर्भवती महिला को कौन कौन सी सावधानी रखनी चाहिए, ऐसे कौन से काम है जो उसे चंद्र ग्रहण के दौरान बिल्कुल भी नहीं करने चाहिए ताकि उसके जो गर्भ में पल रहा शिशु है उसे किसी भी प्रकार की हानि ना हो। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि आखिर ये सूतक काल होता क्या है, जो कि चंद्र ग्रहण के ठीक 9 घंटे पहले से ही लग जाता है। तो सूतक काल एक ऐसा खराब वक्त होता है जिस समय जो हमारी पूरी प्रकृति होती है वो पूरी तरह से संवेदनशील हो जाती है और इस समय अनहोनी होने की भी बहुत ज्यादा संभावना रहती है। इसीलिए कहा जाता है कि इस समय कोई भी हमें मांगलिक कार्य या फिर कोई भी शुभ कार्य बिल्कुल भी नहीं करने चाहिए और गर्भवती महिला को इस दौरान अपनी सेहत का विशेष ख्याल रखना चाहिए ताकि उसके गर्भ में जो पल रहा शिशु है उसे किसी भी प्रकार की हानि ना हो। अब हम बात करेंगे कि जो चंद्र ग्रहण का जो समय रहेगा वो क्या समय है। तो ये जो चंद्र ग्रहण 16 मई को लगने वाला है इसका जो सही समय है वो है 8:59 से लेकर के 10:23 तक ये चंद्र ग्रहण रहेगा, मतलब लगभग 1.5 घंटे का टाइम है और ये जो है वो सुबह के टाइम रहेगा। खुशी की बात ये है कि ये हमारे भारत में बिल्कुल भी दिखाई नहीं देगा। अब हम ये जानेंगे कि ये कौन कौन सी जगह दिखाई देने वाला है। ये हमको England, Germany, Poland, Norway, Romania, Kenya, Sudan, Ethiopia, Europe, इन देशों में दिखाई देने वाला है। आपको बिल्कुल भी चिंता करने की जरूरत नहीं है क्योंकि जहां पे चंद्र ग्रहण दिखाई देता है वहां पर ही सूतक काल मान्य होता है और जहां पर हमें चंद्र ग्रहण दिखाई नहीं देता है तो सूतक काल मान्य नहीं होता है। तो गर्भवती महिला को बहुत ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है, लेकिन फिर भी जब भी चंद्र ग्रहण या फिर सूर्य ग्रहण होता है तो उसका जो दुष्प्रभाव होता है वो हमारी पूरी पृथ्वी पर होता है। चंद्र ग्रहण के दौरान गर्भवती महिलाओं को थोड़ी बहुत सावधानी जरूर रखनी चाहिए। हमारे हिंदू धर्म में चंद्र ग्रहण और सूर्य ग्रहण को बहुत ही ज्यादा महत्व दिया जाता है क्योंकि आप सभी जानते हैं इंद्र देव हो या सूर्य देव हो, इन सभी को देवता माना जाता है और इनकी पूजा पाठ भी की जाती है। तो जिस तरीके से सूर्य ग्रहण का एक अपना महत्व होता है उसी तरीके से चंद्र ग्रहण का भी एक अपना अलग ही महत्व होता है। अब हम ये जानेंगे कि चंद्र ग्रहण कब होता है। जब हमारी पृथ्वी और चंद्रमा के बीच में सूर्य आ जाता है तो उस दौरान जो है चंद्र ग्रहण लग जाता है। ऐसा माना जाता है कि जो चंद्र ग्रहण होता है वो हमेशा पूर्णिमा की तिथि को ही लगता है। और अगर हम अपने सनातन धर्म की बात करें तो इस दौरान जो राहु और केतु होते हैं तो उनका जो प्रकोप होता है वो पूरी धरती पर रहता है। इसीलिए गर्भवती महिलाओं के लिए कुछ प्राचीन काल से ही नियम बनाए गए हैं और जो भी हमारे बड़े बुजुर्गों ने नियम बनाए हैं तो वो कुछ ना कुछ सोच के ही बनाए होंगे, तो हमको इनको मानने में कोई भी हर्ज नहीं है। मैंने भी माने थे जब मैं गर्भवती थी।
हमारी जो हिंदू धर्म में है ऐसा माना जाता है कि जब चंद्र ग्रहण लगता है तो जो राहु और केतु होते हैं वो हमारे जो चंद्रदेव होते हैं उनको बहुत ही ज्यादा कष्ट पहुंचाते हैं। तो जिस वजह से जो हमारे चंद्रदेव होते हैं वो बहुत ही ज्यादा कष्ट में रहते हैं। तो इसीलिए इस दौरान ज्यादा से ज्यादा गर्भवती महिला को पूजा पाठ करनी चाहिए, क्योंकि जिस समय चंद्र ग्रहण पड़ता है तो उस समय जो निगेटिविटी होती है, जो उसकी हानिकारक जो किरणें होती है, उनका प्रकोप जो होता है वो पूरी पृथ्वी पर रहता है और इस समय निगेटिविटी भी बहुत ज्यादा रहती है। तो इसलिए ज्यादा से ज्यादा गर्भवती महिला पूजा पाठ करे और जहां तक हो सके गायत्री मंत्रों का जाप करे और जो महामृत्युंजय मंत्र होता है उसका जाप करना चाहिए और जो है हनुमान चालीसा होती है वो पढ़िए आप। इससे क्या होता है कि जो भी निगेटिविटी होती है वो गर्भवती महिला के आसपास बिल्कुल भी नहीं रहती है। और आपके जो भी इष्ट देव है आप उनको जरूर याद करें। वैसे भी भगवान को याद करने में कोई भी बुराई नहीं होती है, हम इनका ध्यान कभी भी और किसी भी समय कर सकते हैं। अब हम जानेंगे कि ग्रहण के दौरान गर्भवती महिला को क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। आप जो है ग्रहण के दौरान गेरू वगैरह का भी जो है लेप बना के अपने पेट में लगा सकती हैं। ऐसा माना जाता है कि गेरू वगैरह का लेप लगाने से भी जो निगेटिविटी होती है वो गर्भवती महिला के आसपास नहीं आती है। मैंने भी यूज करी थी, अगर आप करना चाहें तो बिल्कुल कर सकते हैं। और ग्रहण के दौरान गर्भवती महिला को बिल्कुल भी चंद्रमा की तरफ नहीं देखना चाहिए, क्योंकि उससे जो हानिकारक जो किरणें निकलती हैं उनसे हमारी आंखें वगैरह खराब होने का डर रहता है। तो इसलिए बिल्कुल भी ग्रहण के दौरान आप ऊपर को ना देखें। आप जो है ग्रहण से पहले ना नहाएं, ग्रहण पड़ने के बाद में ही नहाएं। इससे क्या होता है कि जिस समय ग्रहण पड़ता है उस समय पूरे में निगेटिविटी होती है। तो ग्रहण पड़ने के अगर आप बाद में नहाती हैं, आप जब नहाने जाएं तो उसमें तुलसी के पत्ते जरूर डाल लें। तो उस पानी से आप जो है ग्रहण पड़ने के बाद में नहाती हैं तो जो भी निगेटिविटी होती है जो वो आपके पास बिल्कुल नहीं आती है और सारी निगेटिविटी जो है खत्म हो जाती है। तो आप इस बात का जरूर ध्यान रखें, आप ग्रहण पड़ने के ठीक बाद में आराम से नहाएं, आराम से पूजा पाठ करें, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। और गर्भवती महिला चंद्र ग्रहण के दौरान अपने पास कुछ कटोरी में 2 से 4 तुलसी के पत्ते जरूर रखें। ऐसा करने से भी जो निगेटिविटी होती है वो आपके आसपास बिल्कुल नहीं आती है। और अगर आपको मंत्र वगैरह नहीं आते हैं तो आप मोबाइल में चला के मोबाइल को अपने से दूर रखें। ग्रहण के दौरान मोबाइल अपने पास बिल्कुल भी ना रखें, क्योंकि आपको पता है ग्रहण के दौरान कई हानिकारक किरणें निकलती हैं जिसका इफेक्ट बहुत ही ज्यादा गलत होता है। तो आप कोशिश करें कि जब तक ग्रहण पड़े तब तक आप मोबाइल को अपने से दूर रखें। आप जो है इस दौरान किताबें पढ़ें और आप इस समय जो है खाना पीना बिल्कुल भी ना खाएं। अगर आपको खाना खाना है तो आप ग्रहण से पहले ही खा लें, क्योंकि ग्रहण के दौरान जो बदलाव होते हैं वो अति सूक्ष्म होते हैं और बहुत ही ज्यादा हानिकारक होते हैं, जो कि हमको दिखाई नहीं देते हैं। तो उनका जो प्रभाव होता है वो सीधा खाने पे पड़ता है। तो अगर आपने ग्रहण से पहले खाना पीना बना लिया है तो आप एक काम करें, खाना बच जाता है खाने के बाद में तो आप जो है उसमें कुछ तुलसी के पत्ते डाल दें। आप दूध में भी तुलसी के पत्ते डाल दें, पानी में तुलसी के पत्ते डाल दें, पीने वाले पानी में आप तुलसी के पत्ते जरूर डाल दें और हाँ, नहाने वाले पानी में भी आप तुलसी के पत्ते डाल दें। इससे क्या होगा कि जब ग्रहण पड़ेगा तो उसका कोई भी इफेक्ट जो है हमारे खाने पीने की चीजों में या फिर पानी में बिल्कुल भी नहीं पड़ेगा। और ग्रहण के दौरान आप पानी भी पिए तो आप उसमें पहले से ही तुलसी के पत्ते डाल के रखें और आराम से पानी वगैरह पी सकती हैं और आप फल वगैरह भी आराम से खा सकती हैं। फल को आप पहले से ही रूम में अपने रख लें, आप जहां पर भी बैठे वहां पे आप रख लीजिए और उसमें भी तुलसी के पत्ते बिल्कुल डाल के रखें, इससे कोई भी निगेटिव इफेक्ट बिल्कुल नहीं पड़ेगा। और आप इस दौरान यूरिन वगैरह आराम से पास कर सकती हैं, आपको यूरिन वगैरह रोकने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। और एक मिथ और है कि गर्भवती महिला को जो है बिल्कुल खड़े रहना चाहिए, तो ये बिल्कुल गलत मिथ है, ऐसा कुछ भी नहीं होता है फ्रेंड्स। तो आपको इस दौरान खड़े रहने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, आप आराम से बैठ भी सकती है, आप आराम से लेट भी सकती है, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस ग्रहण के दौरान आपको जो है सोना नहीं चाहिए। ग्रहण का जो ये टाइम है इस समय तो कोई भी नहीं सोता है। ग्रहण के दौरान आप कोशिश करें कि आप घर से बाहर ना निकले। इसका रीजन ये होता है जो ग्रहण के दौरान निगेटिविटी होती है, तो अगर गर्भवती महिला उस दौरान बाहर निकलती है तो जो वो निगेटिविटी होती है उसका इफेक्ट गर्भवती महिला की स्किन पे या फिर उसके बेबी पर बहुत ज्यादा पड़ने के चांस रहते हैं। तो आप जब भी निकले तो अपने आप को ढक के निकले। वैसे कोशिश करें कि आप घर से बाहर ना ही निकले। और आप जो है ग्रहण के दौरान चाकू छुरी या फिर कोई भी नुकीली चीज बिल्कुल भी ना चलाए। ऐसा माना जाता है कि अगर गर्भवती महिला उस दौरान कोई भी नुकीली चीज या चाकू चलाती है तो उससे बेबी के अंगों पर इफेक्ट पड़ने के चांस रहते हैं। तो आप ऐसा गलती से भी ना करें। आप ग्रहण के दौरान बिल्कुल भी अपनी यूरिन रोकने की गलती ना करें, क्योंकि प्रेगनेंसी में यूरिन को रोकना बहुत ही ज्यादा घातक होता है। तो आप बिल्कुल आराम से पास करें। और ग्रहण के दौरान आपको वही काम करने जिसमें आप कंफर्टेबल हो, ऐसा आप कुछ भी ना करें जिसमें आप अनकंफर्टेबल हो, ठीक है। और आपको बहुत ज्यादा घबराने की जरूरत नहीं है, ग्रहण में घबराने की बात नहीं होती है। बस आपको पूरी जानकारी होनी चाहिए और आपको जो है थोड़ी सी सावधानी रखनी चाहिए बस, आपको और इससे ज्यादा कुछ भी करने की जरूरत नहीं होती है। मैंने भी इतना ही किया था और कोई भी प्रॉब्लम वाली बात नहीं होती है। और हाँ, हमें बात जरूर माननी चाहिए। और आपको एक बात और बता दें, ये जो भी हमने आपको बताया ये सारा जो है हमारी प्राचीन परंपराओं से चला आ रहा है और ये जो है हमारे हिंदू धर्म में ऐसी मान्यता है और इन सब बातों का कोई भी वैज्ञानिक प्रमाण नहीं मिला है कि इससे ऐसा होता है। अगर आपके लिए मेरा ये वीडियो हेल्पफुल रहा हो तो प्लीज इसको लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि मैं कोई भी नया वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके मोबाइल पे आए। सो thank you friends, मिलते हैं अगले वीडियो में।